हेलो दोस्तों स्वागत आप सबीक आपके अपनी चैनल बेसिक नालेज में तो कैसे हैं आप लोग आसा करता है स्वास्ते में पढ़ाई बहुत ही जब अर्दस्तर्स कर रहे हैं दोस्तों आज क्योंकि हम लोग आज देखने वाला है क्लास 8 का जो इंग्लिस का एक्जाम होने पाते हैं ठीक हैं तो चलिए मैं समझा जता हूं ताकि आप लोग टूटी फूटी भासा में भी जिनका अच्छा तो तो अग्दमागा मजाएंगे और जिनको नहीं भी आता है नो टूटी फूटी भासा में भी लिख देंगे तकि नंबर मिल जागा जी यहां दोस्त पातने से अच्छा है कि आप कोसें से रिगार्डिंग कुछ जवाब लिख दो तो नंबर आपको मिल जागा चलिए हम लोग हरे कोसें को समझाते हैं आप लोग को अच्छे से तकि एक्जाम में सवाल आये तो बिल्कुल उसको फोड कर रख दो आप चलिए देखते हैं कि स सबसे पहला सवाल यहां पर देख सकते हो गया कि which awards and how many titles has Sania Mirza on यानि कि जो Sania Mirza जो कि famous tennis player थी उनको कितने सारे awards और कितने सारे titles मिले हैं तो सबसे पहले यहां देख से हो क्या answer कि Sania has won a total 41 WTA का मतलब क्या होता है women tennis association ठीक है and 41 TF यह उनको इतने सारे titles मिले है क्या कि उनको 41 W WTA and 41 TF यह दोनों चीज़ याद रखना आपको हो गया एक काम इतने सारे titles मिले हैं 41 Women's Tennis Association and 41 TF यानिकी International Tennis Federation TF मतलब Tennis Federation ओके titles इतने सारे उसके नाम है और देखिए आपर क्या है सबसे बड़ी बात उनको क्या-क्या अवार्ड मिले रहा है यानिकी ॉमंन Tennis Association इतने सारे awards उनको दिये गया है तो अब लोको मेन क्या रखना है कि 41 WTA, 41 TF, पचमा भुचन, पचमस रखने, सारे चीज़ आपको याद रखना है राजिब गांधी खेल रतना वार्स उनको ये सारे वार्स दिये गए हैं समझ रहे हो बस इसको लिख देना नंबर मिल जाएगा ठीक अगर उन नहीं भी लिख पाओगे तो साइना नहवाल ने पहली बार भारत के लिए अलमपीक मेडल लाई थी अगला स्वाल देखी क्या है तो देखिए पीबी सिंदू इस दा फॉर्स इंडियन वोमेंट टू विनएं समर ओलमपीक टू इन टू होता है ठीक है तो पीबी सिंदू पहली वो महीला थी जिसने समर ओलमपीक में मेडल जीती थी अगला स्वाल देख से तो चार नमर क्या है कि नेम दा फेमस स्पोर्समेन और जारखन जारखन के फेमस स्पोर्समेन कौन-कौन है उनका नाम यहापर लिखने बोला है तो याद रखना कुछ नाम आपलो मैंने यहापर लिखा गया कि दा स्पोर्समेन फ्रम जारखन आर क् पुर्णिवा मातो ये तो याद हो जाएगा बस दो चार बत देख लो नाम याद हो जाएगा पुर्णिवा मातो ये तो हो गिया न चली आगे देखो name the sportsman who won gold medal at cwg क्या होता है cwg का मतलब आद जानते हो comment में जल्दी से बताओ चलो मैं आगे तो बताऊंगा अभी वीडियो को pause करो comment में बताओ cwg का full form क्या होता है तो देखो name the sportsman who won gold medal at cwg मतलब उस खिलाडी का नाम लिखना है जिसने cwg यानि commonwealth game जो होता है ठीक है उसमें gold medal हासिल की दी तो दिखे क्या नाम उनका सानिया मिर्जा जियां दोस्तों सानिया मिर्जा वो है जिसने commonwealth games में gold medal लाई थी भारत के लिए समझ रहे हो तो सानिया मिर्जा won the gold medals at cwg यानि के commonwealth games ओके got it now our next question is what is the highlights of marycom's childhood यानि की marycom's का बच्चपन कैसे बीता था कैसे उसके बच्चपन बीती थी यह जी आपको बताना है तो यह marycom was born इने poor family of rural मनिपूर उनका जन कहां हुआ था मनिपूर में हुआ था और poor family आने के गड़ी परिबार में और rural area इने के डेहाद type का जो होता है हम लोग जैसे गाउं सब में आप लोग रहते हो ना हम लोग उसी type का गाउं में हुआ था और एक गड़ी family में कहां पे मनिपूर में तो याद रचना तो बहुत ही अच्छा परिवेस था जब भले गरीब हो बट परिवेस अच्छा था हूं आगा समझे रहो helping her parents with farm related and letter boxing और क्या अपने parents माता पिता को फार्म में याने के जो खेती होती थी वहाँ पर उनमें वो मदद करती थी और उसके बाद boxing सिखती थी and letter boxing ओके तो यह ची how to protect our environment in topic पर था याद रखना सिनेहा ने किस topic पर लिखा था यसे तो how to protect our environment ओके अगला स्वाल देख सकता आप लोगा स्वाल क्या है why could स्नेहा not meet Ritu to share her grief स्नेहा रितू से क्यों नहीं मिल पाई तो देखे स्रफ एक ही कारण था क्योंकि उसके cycle जो है दोस्तों चोरी हो गई स्टोलेंट मतलब होता है चोरी करना ठीक है तो उसका cycle जो है चोरी हो गया था अगला देखिए 10 नेवर क्या बूल रहा है कि हाट मेड रुपेस फादर एंगरी ठीक है रुपेस का जो पिताजी है वो गुस्सा क्यों हो गया था तो यहां पर देख सकते हो रुपेस फादर हो गया थे रुपेस फादर वाज एंगरी विकाउज फूर ग्रेट्स ठीक है तो आप लोग भी अच्छा नंबर लाना ताकि आपके पिताजी घुस्सा नहों हो नेक्स्ट कुस्ट है ना दोस्तों की वाट फॉर रुपेस फादर अफेर्ट ऑप वाट इस फॉर हां मतलब रुपेस के पिताजी किसके लिए डर हुए थे अफेर्ट किसके लिए थे अफेर्ट किसके लिए थे देखिए रुपेस फादर वाज अफेर्ट ऑप व्द यंगर जनरेसन हुए इस बींग सो इंटरेश्टेड इन वाइलेंस and Crime Related Programs ठीक है उनके जो पिताजी किस बात सु तो यह उनको डर था कि आज कल के बच्चे इस प्रकार के एक्टिविटी में इन्वाल्व हो रहे हैं क्राइम कर रहे हैं या फिर जो वाइलेंस है जगड़ा गुड़ा में उनको ज्यादा मजा रहा है ठीक है तो यह था दोस्तों आप लोगा इंग्लिस का कुछ महत्पूनो और आप लोग इंग्लिस में अगला वीडियो किस पर चाहते हैं किस प्रकार के वीडियो चाहते है कमेंड में जरूर बोलना ठीक है ताकि मैं अगला वीडियो उसके रिकॉर्ड अकौर्डिंग बना सकूँ और अप लिग बता दो दोस्तों फर्स ट्रम का भी आप लोग कर दो तकि सभी दोस्तों को पहुंच सके और अच्छे समझ करके एक्जाम में खुद की भासा में लिख सके देखिए इंग्लीज रटना difficult है थोड़ा सा जारकन बोड के लिए मैं यह नहीं कहता हूं difficult सबके लिए बट बच्पन से जब और इसा माहूल नहीं कमेंट में सभी लोग जरूर बोल देना चलिए उस्तों लब यू आल थैंक्यों अलब ही अवगल इतना है फिर में लिए नेक्स पीडियो में जल्दी तब देक लिए जाहिंद वंदे मातरम